हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं अर्जुन वीडियो का फोर, और ये जो गणित है आपका पाँच नंबर वाला गणित है, और ये इधर उधर से नहीं बल्कि आपके मॉडल सेट जो है आप लोगों का प्रोजेक्ट ट्रायल model paper 2023 जो आप लोगों ने डाउनलोड करके रखा है या कहीं से भी लेकर रखा है, तो उसका आप सेट वन में देखोगे गणित में ये सवाल क्वेश्चन नंबर उन्नीस में आपको दिखेगा। ठीक है, तो ये सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पाँच नंबर के लिए अगर एग्जाम में आएगा तो बिल्कुल पाँच नंबर आपको देकर जाएगा। तो चलिए बताते हैं आपको कि इसको किस तरह बनाया जाएगा। सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे कुछ आंकड़े दिए गए हैं, इन आंकड़ों का आपको क्या निकालना है, माध्य निकालना है। ठीक है, तो वीडियो तो हम बता ही रहे हैं, वीडियो स्टार्ट भी हो चुका है। तो यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, घंटी के बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाता रहे। सबसे हम लोग पहले यहाँ पे वर्ग अंतराल को लिखेंगे। ये जो वर्ग अंतराल है इसको आप लिख लो जीरो से दस, ठीक है, फिर लिख लो दस से बीस, फिर लिखो बीस से तीस, ठीक है, फिर लिखो यहाँ पे तीस से चालीस, और फिर लिखो यहाँ पे चालीस से पचास एंड पचास से साठ। इतना लिखने के बाद आपको यहाँ पे लिखना है बारंबारता, यहाँ पे पाँच, फिर है आठ, फिर है बीस, फिर है पंद्रह, फिर है सात, फिर है पाँच। ठीक है, उसके बाद हम लोग निकालेंगे संचयी बारंबारता। संचयी बारंबारता कैसे निकालते हैं, इस पाँच को यहाँ लिख दो और इस पाँच से फिर आठ को जोड़ो, आठ पाँच तेरह, तेरह में से फिर बीस जोड़ दो, कितना हो जाएगा तैंतीस, तैंतीस में फिर पंद्रह जोड़ दो, कितना हो जाएगा अड़तालीस, अड़तालीस में फिर सात जोड़ दो, कितना हो जाएगा पचपन, पचपन में फिर पाँच जोड़ दो, कितना हो जाएगा साठ। इसको जोड़ोगे तो यहाँ पर साठ आएगा। ये टोटल और ये टोटल दोनों सेम होता है। ठीक है, ये वाला और ये वाला दोनों क्या होएगा, सेम होएगा। अब आपको निकालना क्या था, निकालना था आपको माध्यक। क्या निकालना था, माध्य या माध्यक। ठीक है, तो आपको यहाँ पे माध्यक निकालना है। क्या निकालना है, माध्यक, माध्य नहीं निकालना है, माध्यक निकालना है। ठीक है, तो देखो माध्यक निकालने का एक फॉर्मूला होता है। कौन सा फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला पहले हम साइड में लिखेंगे। ठीक है, फॉर्मूला होता है हमारा माध्यक बराबर, ठीक है, एल प्लस फिर यहाँ पे होता है N by two minus C F बटा में एफ, ठीक है, बटा में एफ होता है और इंटू एच होता है, ये यहाँ से होता है। ठीक है, एल इधर होता है। तो मेरे कहने का मतलब है कि आपको क्या क्या चीज़ निकालना है ये आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले आपको एल चाहिए, एन चाहिए, सी एफ चाहिए, एफ चाहिए और एच चाहिए। तो इतना चीज़ आप लोगों को पता होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले अगर हम बात करेंगे ये जो बारंबारता है, ठीक है, ये जो बारंबारता है, तो सबसे पहले हम लोग एफ को ढूंढेंगे। एफ क्या होता है, इस बारंबारता में जो सबसे बड़ा होगा वो एफ हो जाएगा, ठीक है। इस एफ के सामने वाला क्या है आप बताओ, सब एफ के सामने वाला क्या हो जाएगा, जो फ्रीक्वेंसी होता है, जो आपने एफ निकाला, इसके सामने जो वर्ग अंतराल है उसके आगे में, ये वाला नहीं, वर्ग अंतराल का ठीक आगे वाला आपका एल हो जाएगा, एल भी आपका बीस आ गया। अब ठीक ध्यान दीजिएगा, अब होगा क्या, आपको निकालना है सी एफ। तो सी एफ क्या होता है, संचयी बारंबारता में होता है। अब इसके ठीक इसके सामने आइए और इसके सामने आके ठीक एक स्टेप ऊपर चले जाइए, सी एफ कितना हो जाएगा, तेरह हो जाएगा। एन आपको पता चल गया, एन यहाँ पे आपका एन कितना है, साठ है, ठीक है। अब रहा एच, सिर्फ आपको एच चाहिए। एच होता है जो इन लोगों का हाइट होता है, जैसे जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, कितना कितना ये सब बढ़ रहा है, ठीक है। दस दस का डिफरेंस है, तो एच आपका हो गया दस। यानी आपको जितना चीज़ इसमें चाहिए होगा सभी को हमने लिख लिया। अब यहाँ पे फॉर्मूला पे बैठा दो, माध्यक बराबर हो जाएगा L plus N by two minus C F by F into H. बीस प्लस एन कितना आपका है, साठ, साठ by two minus C F कितना आया आपका बताइए, सी एफ है आपका तेरह, अब बटा में आपका एफ यानी कि बीस और यहाँ इंटू में एच यानी कि दस, तो हो जाएगा बीस, ठीक है। साठ में से दो, दो से भरीवा दीजिएगा तो हो जाएगा तीस, तीस में से तेरह घटा दीजिएगा, सत्रह बटा बीस गुना दस, ठीक है। ये जीरो से जीरो कट जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा आपका बीस प्लस सत्रह, सत्रह बटा दो। यहाँ पे एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम लेने के बाद ये हो जाएगा दो, यहाँ पे आ जाएगा चालीस प्लस सत्रह। अब इसको जोड़िए पचास सात सत्तावन बटे दो, और इसको जैसे ही आप डिवाइड करोगे आपका आंसर आ जाएगा अट्ठाईस दशमलव पाँच, और यही आंसर हो जाएगा आपका। उम्मीद करते हैं कि सभी को समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया है, वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना है। चैनल पे यदि पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब करके घंटी के बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाता रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.